कनाडा ने विदेशी छात्रों के लिए बदले नियम, अब हफ्ते में 24 घंटे कैंपस से बाहर काम कर सकेंगे विदेशी छात्र। भारत के दो लाख से ज़्यादा स्टूडेंट्स कर रहे हैं पढ़ाई। कनाडा सरकार भारत समेत अन्य देशों से आने वाले अंतर्राष्ट्रीय छात्रों के लिए एक नया नियम लेकर आई है। इस नियम के तहत अब अंतर्राष्ट्रीय छात्र हफ्ते में केवल 24 घंटे ही कॉलेज कैंपस से बाहर जाकर काम कर सकेंगे। ये नियम इसी साल सितंबर से लागू किया जाएगा। इससे पहले एक अंतर्राष्ट्रीय छात्रों को इससे पहले तक अंतर्राष्ट्रीय छात्रों को 20 घंटे से अधिक समय तक कैंपस से बाहर काम करने की अनुमति थी, लेकिन ये अस्थायी नीति 30 अप्रैल 2024 के बाद ख़त्म कर दी गई है। कनाडा के बदले नियम का भारत सहित अन्य देशों के छात्रों को फ़ायदा भी मिलेगा। वहीं कनाडा में भारत में दो लाख से ज़्यादा स्टूडेंट्स पढ़ाई कर रहे हैं, जो अब 20 के बजाय 24 घंटे तक जॉब कर सकेंगे। विदेशी छात्र यह जॉब 24 घंटे एक हफ्ते में कर सकते हैं। इससे उन्हें कई विद्यार्थियों को फ़ायदा मिलेगा जो पढ़ाई का खर्चा जॉब करके पूरा करने में लगे रहते हैं, उनको अभी तक मुश्किल हो रही थी। कि भारतीयों को पसंद है कनाडा। कनाडा सरकार ने देश में श्रमिकों की कमी को दूर करने के लिए कोविड 19 महामारी के दौरान अंतर्राष्ट्रीय छात्रों के लिए काम के घंटों पर 20 घंटे की सीमा को अस्थायी रूप से माफ़ कर दिया था। कनाडा भारतीय छात्रों के लिए सबसे अधिक मांग वाला देश है।